देखते हैं कि गोली दरपड होता क्या है तो गोली दरपड काज के खोकले गोले का भाग होता है जिसके किसी एक सत्व पर पारे का लेप लगा कर दूसरे प्रिष्ट को परावर्तक तल बना दिया जाता है गोली दरपड दो परकार के होते हैं एक होता है औतल दरपड एक होता है उतल दरपड तो देखे समझे जैसे हम माल लेते हैं कि यह कोई काज का खोकला गोला है अब यह काज का खोकला गोला है तो यह पारदर्सी होगा अब इस काज के खोकले गोले से हम दो ऐसे भाग काट ल तो यह देखिए अब इसके हम किसी एक सतह पर कलाई कर जैसे इसको हम इस सतह पर पारे का लेप लगा दे तो पारे का लेप लगा देंगे तो यह चिकनातल हो जाएगा परावर्तकतर तो इसमें परावर्तन की प्रक्रिया उभरे भाग से हो रही है और इसमें परावर्तन की प्रक्रिया दब हुए भाग से हो रहे क्योंकि यह दबा हुआ भाग है और यह उभरा हुआ भाग है ठे तो लिखेंगे क्या कि यह गोली दरपड काच के एक खोखले गोले का भाग होता है जिसके किसी एक प्रिष्ट पर या सतह पर हम पारे का क्या लगा देते हैं लेप इसमें प्रावर्तन की प्रक्रिया दब है बाग लेते हैं तो इधर से जो भाग होगा वह उभरा होगा और इधर से जो ऻाओ ऑग दबा होगा तो हम कहेंगे कि ओतल दरपड किसे कहेंगे तो वह दरपड जिसमें परावर्तन की क्रिया किस भाग से हो दबे हुए भाग से हो जब परावर्तन की प्रक्रिया दबे हुए भाग से होगी तो कलाई किस भाग पर करेंगे उभरे भाग पर ठेक तो लिखेंगे अतल दरपड क्या होता है तो लिखेंगे कि वह गोली दरपड जिसमें परावर्तन की क्रिया दबे वे भाग में होती है उस दरपड को हम कौन सा दरपड कहते हैं अतल दरपड ठेक जैसे में चीतर A चीतर नीचे बनाया गया है दुनेख सार यहां पर देखिए अब बात करेंगे उत्तल दर्पड तो वह दर्पड जिसमें प्रावर्तन की क्रिया उभरे भाग से होती है उस दर्पड को हम कहेंगे उत्तल दर्पड जैसे चित्र B अब देखिए चित्र A और चित्र B होता क्या है तो हम देखते हैं चित्र A और चित्र B के बारे में तो देखिए यहां पर चित्र A में कलाई किस भागपर किया गया है उभरे भागपर तो उभरे भागपर कलाई किया गया है तो परावर्तन की प्रक्रिया किस भाग से होगी दबे भाग से तो यहां कौन सा दरपड होगा यहां अवतल दरपड होगा और यहां दरपड देखिए इसमें कलाई किस भाग पर किया गया है इसमें कलाई या पारे कालिफ किस भाग पर लगा गया है दबे हुए भाग पर तो इसमें प्रावर्तन की प्रक्रिया किस भाग से उभरे भाग से तो यह कौन साधर पर उत्तल या फिर याद करने का तरीका देखिए उसे उत्तल उसे उभरा मतलब जिसमें परावर्तन की प्रक्रिया उभरे भाग से होगी वह उत्तल जिसमें परावर्तन अब उभरा छोड़कर एक होगा दबा तो जिसमें प्रावर्तन की प्रक्रिया दभी भी भाग से होगी वह कौन से दरपड होगा वह होगा अवतल तो यहाँ पर हम बात करेंगे कि गोली दरपड समंदित कुछ परिभास आए अब थे गोली दरपड सबंदी कुछ परिभासा आए तो जैसे में गोली दरपड का वकरता के अंदर क्या होता है तो यहाँ पर हम देख लेते हैं की यह Fuck municip house गोले का एक आखार बनाए गया है ठीक ने तो यहाँ पर काच के खोखले गोले के इतने भाग को काट लिया गया है अब इतने भाग को जब हम काट लेंगे तो यहाँ वाला भाग हम बस डैडड़ से दसाएंगे तो यहाँ पर देखिए पहले हम बात करेंगे वक्रता केंदर तो यह वास्तों में है क्या यह वास्तों में यह जो दरपड बना है या काज का एक खोखला गोला है तो काज के खोखले गोले के केंदर को हम वक्रता केंदर रखेंगे ठेक तो लिखेंगे क्या कि यह गोली दरपड कैसा दरपड है अव गोली दरपड जिस खोखले गोले का भाग होता है उसे खोखले गोले केहमें केंद्र को अकर्ता केंद्र कहते हैं यहाँ पर देखिए यह उत्तल दरपड है कैसे पता क्योंकि इसमें परावर्तन की प्रक्रिया किस भाग से होगी उभरे वे भाग से तो हम क्या कहेंगे कि गोली दरपड जिस खोखले गोले का भाग होता है उस खोखले गोले की केंदर को हम वक्रता केंदर कहते हैं और इसको की से दर साते हैं C से दर साते हैं ठीक तो देखें यहाँ पर क्या लिखा गया है यहाँ पर लिखा गया है कि गोली दर पड़ जिस खोखले गोले का भाग होता है उस खोखले गोले के केंद्र को वकरता केंद्र कहते हैं और इसे capital C से प्रदर्शित करते हैं ठीक अब हम बात क करेंगे यहां पर गोली दरपढ़ का वक्रता केनव तो हो गया अब यहां पर बात करेंगे ध्रू तो यहां देखे दरपढ़ यहां से लेके यहां तक का है यहां से लेके यहां तो दरपढ़ का यह मध्य बिंदू है और इसी दरपढ़ के मध्य बिंदू को दरपढ़ का क् ध्रू कहते हैं तो लिखा गया दरपढ है तो यह गोली दरपढ का यह मद्धिफिंदू है तो इसे कहेंगे हम दरपढ का ध्रू अब बात करेंगे वकरता त्रिज्या तो वकरता त्रिज्या देखे यह ध्रू हो गया और यह केंद्र हो गया तो द्रूव से केंदर के बीच की दूरी को वकरता त्रिज्जा कहते हैं और इसको किसे परस्थ करते हैं R से तो देखें यहाँ पर लिखा गया है कि गोली दरपड में दरपड के द्रूव द्रूव को किसे दरसाते हैं P से तथा वकरता केंद्र जिसकों कि दर साते हैं C के बीच की दूरी को दरपड का द्रूव कहते हैं इसे र से प्रदर्शित करते हैं अब वकरता द्रूव हागा तो मुखेच किसे कहेंगे तो मुखेच के लिए देख लिजिए यह P क्या है पोल, पोल माने ध्रू, यह C क्या है सेंटर, सेंटर माने केंदर तो ध्रू से केंदर के बीच की दूरी को वकरता त्रिज्या अब बात करेंगे मुख्यच की तो यह देखिए वकरता केंदर है और यह देखिए ध्रू है तो वक्रता केंद्र और ध्रूव से होकर जाने वाली सीधी रेखा को हम क्या कहते हैं मुख्यच तो मुख्यच की परिभासा क्या होगी कि गोली दरपड के वक्रता केंद्र तथा ध्रूव से होकर जाने वाली सीधी रेखा को दरपड का मुख्यच कहते हैं अब बात करेंगे मुख्य फोकस की तो मुख्य फोकस को फोकस के नाम से जाना जाता है तथा फोकस दूरी क्या होता है तो यहां पर देखिए यहां आउतल दरपड है आउतल दरपड कैसे पहुचानेंगे क्योंकि आउतल दरपड होगा तू देखिए यहां काच का पहले खो उबरे वे भाग पर कले करेंगे अब उभरे हुए भाग पर कले करेंगे तो परावर्तन की प्रक्रीया दप भाख दे होगी तो इस दरपड को हम कौन सा दरपड कहेंगे houses तो यह नो पर यह यहाँ पर यह मुख्य अच्छ है यह वक्रता किंद्र है और यह क्या है फोकस है ठेक और इस फोकस को किसे दर साते हैं यह अपसे यहाँ पर बगल में दर साया गया है कि फोकस को किसे यह अपसे तो देखिए कि यह प्रकास किरड़ जो चल रही है वह मुख्यच के क्या है समा तो मुख्यक्य के समान्तर चलने वाली प्रकास करड़े प्रवर्तन के पशचात जिस बिन्दुसी हो कर जाता है उसे हम कहेंगे भोकस तो उतला में दिखाई दिखाई देता है जाता है और उतल में हम मान लेते हैं तो देखिये क्या लिखा गया है? कि मुख्यच के समानतर चलने वाली प्रकास क्रिडे जिस प्रकास क्रिडे परावर्तन के पश्चात यहाँ पर क्रिडे क्या लिखा जाएगा कि परावर्तन के पश्चात तो मुख्यच के समानतर चलने वाली प्रकास क्रिडे परावर्तन के पश्चात कर जिस भीनदू से हो कर जाती है उतल दर्पड या जिस भीनदू से आती प्रतीत होती है उतल दर्पड में होता है फोकस कहलाता है इसे एप से प्रदसित करते हैं तो देखिए मुख्यच के समानतर चलने वाली प्रकास के रिड़े परावर्तन के पश्चाच जिस बिंदु से उकर जाती है उसे फोकस कहते हैं ठीक और यह फोकस है और यह दुरू है तो फोकस से दुरू के बीच की दूरी को फोकस दूरी कहते हैं तो आप लिखा गया है तथा मुख्य फोकस से दुरू के बीच की दूरी को फोकस दूरी कहते हैं और इसे इसमाल एप से प्रदसित करते हैं ठीक